Hello friends, a very good morning to all of you. Welcome back to the channel Online Shikshan. मैं हूं आपके साथ अंजलि बालियान और आप सभी साथियों का स्वागत करती हूं। दोस्तों, UPTET 2021 को लेकर के एक और नोटिफिकेशन आप सभी के लिए यहाँ पर मैं आपके सामने शो करने वाली हूँ। एक अपडेट मिली है, तो जहाँ बात की जा रही है, देखिए पहले भी UPTET को लेकर के प्रस्ताव भेजा गया था शासन के पास, जो कि निरस्त कर दिया गया था और वह प्रस्ताव दिसंबर में परीक्षा कराने के लिए भेजा गया था। वहीं अब कल फिर से एक बैठक हुई जिसमें शिक्षा मंत्री जी भी शामिल थे और उन्होंने UPTET के संदर्भ में क्या जानकारी दी है इसकी चर्चा हम करेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ अगर UPTET अक्टूबर में होगा तो प्राथमिक शिक्षक भर्ती कब तक हो सकती है और 2019 बैच क्या शिक्षक भर्ती में शामिल हो पाएगा या फिर नहीं, पूरी बात की जानकारी के लिए वीडियो को लास्ट तक देखिए। और दोस्तों, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन का बटन ज़रूर प्रेस कर ले। तो चलिए दोस्तों, शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ये आज का न्यूज़पेपर अमर उजाला न्यूज़पेपर में ये आर्टिकल छपा है आपका अक्टूबर में परीक्षा कराने को लेकर के। देखिए लिखा है, अब अक्टूबर में शिक्षक पात्रता परीक्षा कराने की तैयारी। आगे बताया गया है, टीईटी आजीवन मान्य होने से रिकॉर्ड संख्या में आ सकते हैं आवेदन। पिछले साल नहीं हो सकी थी परीक्षा, इस बार भी कोविड के कारण टली परीक्षा। आगे बात करें दोस्तों, पूरा संदर्भ में इसके क्या जानकारी मिली, कल की बैठक में क्या कुछ निर्णय हुआ, तो उसको डिटेल में जानते हैं। उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET का आयोजन अक्टूबर में कराए जाने की तैयारी है। हालांकि सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने इस परीक्षा के लिए 19 दिसंबर की तिथि प्रस्तावित की थी, लेकिन बेसिक शिक्षा मंत्री से निर्देश मिले हैं कि परीक्षा अक्टूबर में ही करा ली जाए। टीईटी को अब आजीवन मान्य कर दिया गया है। ऐसे में पहली बार नई व्यवस्था में टीईटी का आयोजन किया जाएगा। कोविड के कारण 2020 में टीईटी का आयोजन नहीं हो सका था। परीक्षा नियामक प्राधिकारी ने परीक्षा की नई तिथि 25 जुलाई 2021 प्रस्तावित की थी और 18 मई से आवेदन लिए जाने थे, लेकिन कोविड की दूसरी लहर के कारण आप जानते हैं पीएनपी प्राधिकारी कार्यालय को आवेदन की प्रक्रिया स्थगित करनी पड़ी थी और परीक्षा भी स्थगित कर दी गई थी। इसके बाद 19 दिसंबर को प्रस्तावित थी आपकी UPTET की परीक्षा के लिए प्रस्ताव भेजा गया था, लेकिन शिक्षा मंत्री चाहते हैं कि परीक्षा अक्टूबर में करा ली जाए। सूत्रों का कहना है कि अब अक्टूबर में परीक्षा कराने की तैयारी है। टीईटी को अब आजीवन मान्य कर दिया गया है। ऐसे में यह माना जा रहा है कि इस बार रिकॉर्ड संख्या आवेदन आएंगे और परीक्षा का आयोजन कराना ज़्यादा चुनौतीपूर्ण होगा। तो दोस्तों, यहाँ पर बताया गया है कि यानी कल एक प्रमुख बैठक हुई थी सभी मंत्रियों की, जिनमें शिक्षा मंत्री जी ने कहा कि UPTET के लिए कोई देखिए ऑफिशियली तो लेटर उन्होंने नहीं जारी किया है अभी तक, लेकिन उन्होंने ठोस निर्णय तो अभी नहीं लिया है, लेकिन उन्होंने बताया कि UPTET को जल्द कराने के निर्देश हम दे रहे हैं, ठीक है। उन्होंने बात की अक्टूबर में परीक्षा कराई जा सकती है, तो यहाँ पर ये बिल्कुल क्लियर नहीं है क्योंकि ऐसी तिथि पहले भी कई बार रखी जा चुकी है कि दिसंबर में होगी, अक्टूबर में होगी, अभी इस तरह का कोई भी शासन से मंजूरी नहीं मिली है। तो देखना यह होगा क्या परीक्षा अक्टूबर में ही हो पाएगी। और दोस्तों बात करें अगर परीक्षा अक्टूबर में हो जाती है तो ये मान करके चलिए आपकी प्राइमरी जो शिक्षक की भर्ती है सुपर टेट आपका जो है वो आपका दिसंबर में होना संभावित हो जाएगा अगर आपकी परीक्षा जो है अक्टूबर में करा ली जाती है, ठीक है। और दोस्तों वहीं अगर बात करें 2019 बैच परीक्षा में शामिल हो पाएगा या नहीं सुपर टेट में, तो वही देखिए टीईटी के लिए तो बिल्कुल मान्य है 2019 बैच, ठीक है, बिल्कुल 100% आप दे सकते हैं टीईटी का एग्ज़ाम। साथ ही अगर प्राइमरी शिक्षक भर्ती में बैठने की बात करें तो आपका फोर्थ सेमेस्टर का रिज़ल्ट आने से बाद जो है वैकेंसी आनी चाहिए, तब आप लोग अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर अक्टूबर में परीक्षा होती है तो थोड़ा सा यहाँ पर झोल हो सकता है, क्योंकि आप जानते हैं कि पीएनपी की प्रक्रिया कितना लेट चलती है, ठीक है। अभी तो सिर्फ स्क्रूटनी का रिज़ल्ट जारी हुआ है, अभी प्रथम सेमेस्टर का रिज़ल्ट भी आना बाकी है। साथ ही साथ उसके बाद फिर आपका बताया जाएगा कि आपका फोर्थ सेमेस्टर के एग्ज़ाम कब कराने हैं पीएनपी की तरफ से। तो ये प्रक्रिया थोड़ी सी अभी लंबी खिंचने वाली है। ये थी आपके लिए पूरी जानकारी आज के लिए। दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आपको जानकारी पसंद आई है, इसी तरह की अपडेट आप रेगुलर चाहते हैं तो वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करें। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।